Hi friends, I am Aman. आज हम लोग कुछ ट्रिगोनोमेट्रिकल रेशियो के क्वेश्चन को देखेंगे। चलिए देखते हैं। जैसे ये एक ट्रायंगल ड्रॉ किया हुआ है, उसमें tan थीटा का जो वैल्यू है वो पी बाई बी होता है, तो इसको हम सी को ना थीटा लेट कर लिए हैं, तो इसके सामने वाला को पी बोले तो ए हो गया और बी ये हो गया आपका। तो यहाँ से एच का अगर वैल्यू निकालते हैं तो root under A square plus B square हो जाएगा। उसी तरह से क्वेश्चन में दिया हुआ है, इस शो करना है कि इतना A sine theta minus B cos theta upon A sine theta plus B cos theta is equal to A square minus B square upon A square plus B square आपको लाना है। चलिए देखते हैं। ए की जगह ए रहने देंगे, साइन थीटा के जगह पी, तो पी आपका कितना है, ए है, ए बाई एच आपका कितना है, A square plus B square, A square plus B square minus B है तो बी लिख देंगे, कॉस थीटा में आपका बी कितना है, बी, तो B by root under A square plus B square upon A sine theta है तो ए इंटू साइन थीटा के जगह पर थीटा के सामने ए पी, तो पी आपका कितना है, ए, ए हो गया, और उसके बाद root under A square plus B square, उसके बाद plus B into cos theta के जगह पर बी, तो बी आपका बी ही है, into B by root under A square plus B square. उसके बाद A into A, A square हो गया by root under A square plus B square minus B into B, B square हो गया, उसके बाद root under A square plus B square by A into A आपका ए स्क्वायर हो गया by A square plus B square plus B into B आपका बी स्क्वायर हो गया, उसके बाद root under A square plus B square. उसके बाद यहाँ से देखते हैं, इसका अगर एलसीएम लीजिएगा तो वही आपका आ जाएगा root under A square plus B square. उसके बाद <clears throat> A square root under A square plus B square से जब डिवाइड कीजिएगा इसको तो वन आ जाएगा, वन को जब ए स्क्वायर में मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ए स्क्वायर आ जाएगा, माइनस जब root under A square plus B square से जब इसको डिवाइड कीजिएगा तो वन टाइम्स में ये कट जाएगा, और वन को जब ये बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो माइनस बी स्क्वायर आ जाएगा। उसी तरह से नीचे में देखेंगे तो इसका भी एलसीएम लिए लीजिएगा तो कुछ इसी तरह से आ जाएगा, A square root under plus B square. उसके बाद <clears throat> जब इसका इससे इसको डिवाइड कीजिएगा तो वन टाइम्स में वन को जब इससे मल्टीप्लाई कीजिएगा ए स्क्वायर से तो ए स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद प्लस इससे जब root under A square plus B square से इसको डिवाइड कीजिएगा तो आपका वन आ जाएगा, वन को जब बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो बी स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद A square minus B square upon root under A square plus B square, ये आपका ऊपर चला जाएगा। Root under A square plus B square by A square plus B square, इससे ये कट जाएगा। उसके बाद A square minus B square by A square plus B square, आपका तो प्रूफ करके यही लाना था, शो करना था, तो एल एच एस से चले और उसके बाद आर एच एस में ये प्रूफ हो करके ये कंप्लीट आ गया। उसके बाद दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं तो three cot theta is equal to four दिया हुआ है, तो cot theta is equal to देखेंगे तो ये थ्री जो है कॉट थीटा के साथ मल्टीप्लाई है, इक्वल टू के उस साइड में जाएगा तो फोर के साथ डिवाइड के फॉर्म में आ जाएगा। तो फिर इसको ट्रायंगल पर जब ड्रॉ करेंगे तो इसका नेमिंग कर लेते हैं ए बी और सी, इसको थीटा ले लेते हैं। तो इसके सामने वाले को पी, लेकिन कॉट थीटा में तो हम लोग पढ़े हैं बी बाई पी, तो पी आपका थ्री है तो यहाँ पे थ्री हो जाएगा, और पी आपका फोर है, यहाँ पे फोर हो जाएगा। उसी तरह से आप इसका एच निकालिएगा, एच स्क्वायर इक्वल टू तो P square plus B square, तो <clears throat> ये आपका फोर का जब स्क्वायर करेंगे, फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, इसको जब निकालिएगा तो sixteen plus nine H square equal to, तो एच का जब वैल्यू निकालिएगा तो वो रूट ट्वेंटी फाइव, ये दोनों को ऐड करने के बाद ट्वेंटी फाइव आएगा, तो एच का जो वैल्यू आएगा आपका फाइव होगा। इसको यहाँ पर लिख लेंगे। उसके बाद क्वेश्चन में कह रहा है शो करने के लिए कि one minus tan square theta upon one plus tan square theta is equal to cos square theta minus sine square theta. ये चलिए देखते हैं, one minus tan square theta, तो टेन आपका क्या है, थीटा के सामने पी, तो यानी कि थ्री का थ्री और उसके बाद बी, तो बी आपका फोर है, थ्री बाई फोर का होल स्क्वायर अपॉन, फिर उसके बाद वन प्लस टेन स्क्वायर, तो वन प्लस तो फिर वही थ्री बाई फोर का होल स्क्वायर कीजिएगा। उसके बाद देखिए कि one minus nine by sixteen by one plus nine by sixteen, इसको जब यहाँ पे देखेंगे इसका एलसीएम लेंगे तो सिक्सटीन, तो सिक्सटीन माइनस नाइन हो जाएगा ऊपर में। उसके बाद नीचे में भी कुछ इसी तरह से आएगा, सिक्सटीन करेंगे तो सिक्सटीन प्लस नाइन हो जाएगा। इसको देखेंगे तो सिक्सटीन माइनस अगर नाइन करते हैं तो सेवन अपॉन सिक्सटीन, ये ऊपर चला जाएगा सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव, इससे ये कैंसिल आ गया आपका सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। फिर उसी तरह से एल एच एस से तो देखें तो सेवन बाई ट्वेंटी फाइव आया, तो अब आर एच एस से देखेंगे आर एच एस से देखते हैं तो दिया हुआ है cos square theta minus sine square theta. तो कॉस थीटा इक्वल टू होता है बी बाई पी, तो बी आपका कितना है फोर, फोर अब बाई आपका एच कितना है फाइव, फाइव का ये होल स्क्वायर हो जाएगा, माइनस साइन थीटा के पी, तब पी आपका थ्री है तो थ्री बाई फाइव का आपका होल स्क्वायर हो जाएगा। तो ये sixteen by twenty five minus ये nine by twenty five, twenty five और ट्वेंटी फाइव का एलसीएम आपका हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो ऊपर क्या हो जाएगा सिक्सटीन और माइनस नाइन, तो सिक्सटीन माइनस अगर नाइन करते हैं तो क्या आ जाएगा seven by twenty five. L H S equal to R H S. ठीक है, दो क्वेश्चन के साथ कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.